Last video में हमने लाइन बनाना सीखा था और उसको किस किस तरीके से हम बना सकते हैं वो भी हमने सीखा था। इस वीडियो में हम और शेप्स बनाना सीखेंगे और उसके बाद उनको मॉडिफाई करना हम सीखेंगे। तो पहले मैं ये सब जो बाकी की शेप हैं वो बनाना सिखाऊंगा, उसके बाद हम उनको मॉडिफाई करेंगे डिटेल्स में। तो मैं यहाँ पर इसको पहले फुल करा लेता हूँ टॉप व्यू को, और यहाँ पर हम जाएंगे Shapes टैब में। उसके बाद इसमें एक चीज़ होती है इंटरपोलेशन। वो क्या होती है, जैसे मैंने कोई लाइन बनाई और लाइन मैंने स्मूथ बना ली, मैंने यहाँ पर क्लिक किया और मैंने ऐसे स्मूथ लाइन बना ली और राइट क्लिक करा दिया। मैंने इस एक इस तरीके से स्मूथ लाइन बनाई आर्क टाइप में। यहाँ पर एक कमांड है इंटरपोलेशन। यहाँ पर देखेंगे जो सिक्स लिखा हुआ है इसका क्या मतलब है। जो हमने आर्क बनाया है अभी आपको स्मूथ नज़र आ रहा है, लेकिन अगर मैं जूम करूं इसमें कुछ सेगमेंट हैं, जैसे ये एक सेगमेंट है, उसके बाद यहाँ पर ये सेगमेंट है, तो इसका क्या मतलब है, अगर मैं यहाँ पर कम करूँ तो ये सेगमेंट कम होंगे इस तरीके से। तो हमने तीन क्लिक किए थे जो लाइन को बनाने के, तो एवरी वर्टेक्स के बीच में जो लाइन होगी स्मूथ होने में उसको कितने यहाँ पर स्टेप्स चाहिए तो हम यहाँ पर डाल सकते हैं। जितने कम करेंगे उतनी ही रफ हमारी शेप बनेगी। अगर ज़ीरो कर देंगे तो कोई इसमें स्मूथनेस नहीं आएगी। अगर हम यहाँ पर ज़्यादा करेंगे तो हमारी शेप स्मूथ बनेगी। अगर बिल्कुल स्मूथ रखना चाहते हैं, नहीं आप ये नहीं चाहते कि जिसमें सेगमेंट आए, तो आप यहाँ पर क्लिक करें अडेप्टिव। आप कोई भी शेप बनाएंगे इसमें तो उसमें एक कमांड ज़रूर होगी इंटरपोलेशन। तो अभी हमारी जो कमांड आर्क बनी है बिल्कुल एकदम स्मूथ बनी है क्योंकि हमने इसको अडेप्टिव कर दिया। तो अगर आप स्मूथ बनाना चाहते हैं तो आप अडेप्टिव करा लें या फिर उसके यहाँ पर स्टेप्स को ज़्यादा करा लें। तो ये सब के लिए होता है इंटरपोलेशन, तो इसको ध्यान में रखें। मैं इसको यहाँ से बंद करा देता हूँ। उसके बाद हम इसमें बनाएंगे रेक्टेंगल। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ लाइन को। हम बनाते हैं रेक्टेंगल। रेक्टेंगल भी हम जो देखें यहाँ पर, अगर हम इंटरपोलेशन इसमें भी है। अब आप सोचेंगे कि रेक्टेंगल में क्यों इंटरपोलेशन है, रेक्टेंगल में तो स्मूथ नहीं होता। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखें जो इसके पैरामीटर हैं, इसमें जो कॉर्नर होता है रेक्टेंगल का, तो उसमें उसकी रेडियस हम यहाँ पर डालेंगे, तो उसके लिए है ये। तो मैं इसको तो यहाँ से बंद ही कर देता हूँ, ये मैंने बता दिया। अब यहाँ पर देखें क्रिएशन मेथड हम किस तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें एज, एज के ज़रिए, मतलब जैसे हम ऑटोकैड में बनाते हैं, क्लिक करेंगे, उसके बाद माउस को ड्रैग करेंगे और क्लिक छोड़ देंगे, हमारा रेक्टेंगल बन गया। और अगर सेंटर पर क्लिक करेंगे तो हम क्लिक करेंगे, ड्रैग करेंगे तो ये सेंटर से बनेगा इस तरीके से।
तो ये दो तरीके से हम बना सकते हैं। उसके बाद हम कीबोर्ड एंट्री से भी बना सकते हैं। एक्स कितना, वाई कितना, जेड कितना, यहाँ पर लेंथ डालेंगे, विड्थ और यहाँ पर कॉर्नर रेडियस, और उसके बाद क्रिएट बटन पर क्लिक करा देंगे तो हमारा रेक्टेंगल बन जाएगा। बना देते हैं कि यहाँ पर हम एक्स भी फाइव डालते हैं, वाई भी फाइव डाल देते हैं और यहाँ पर लेंथ डाल देते हैं टेन, विड्थ भी टेन और कॉर्नर रेडियस वन क्रिएट। तो ये हमारा एक रेक्टेंगल बन गया टेन बाई टेन मीटर का, और जिसकी कॉर्नर की रेडियस वन मीटर है। तो हम कीबोर्ड एंट्री से भी बना सकते हैं और माउस से भी। उसके बाद हम यहाँ पर इसकी लेंथ विड्थ को बाद में भी चेंज कर सकते हैं, कॉर्नर की रेडियस को भी हम चेंज कर सकते हैं बाद में भी। तो आप यहाँ से दोनों तरीके से रेक्टेंगल बना सकते हैं। मैं रेक्टेंगल को डिलीट कर देता हूँ। उसके बाद हम बनाएंगे सर्कल। सर्कल पर क्लिक करेंगे तो इसको भी हम एज से भी बना सकते हैं। क्लिक करा और ऐसे बना दिया तो सर्कल बन गया। सेंटर से भी बना सकते हैं हम, सेंटर से भी बना सकते हैं और से भी, कीबोर्ड एंट्री से भी बना सकते हैं। उसी तरीके से इलिप्स, इलिप्स में भी यहाँ पर हम पैरामीटर डाल सकते हैं इसके, लेंथ, विड्थ, या फिर यहाँ पर हम कीबोर्ड एंट्री से भी बना सकते हैं, या फिर यहाँ पर देखें क्रिएशन मेथड एज से भी बना सकते हैं ऐसे, या फिर सेंटर से भी। तो दोनों तरीके से हम बना सकते हैं। आर्क, इस पर क्लिक करेंगे, आर्क पर creation method end and middle, end point end point, उसके बाद मिडिल पॉइंट, या फिर centre end end, centre point दिया, एंड पॉइंट दिया और एंड पॉइंट दिया, या फिर कीबोर्ड एंट्री से भी हम बना सकते हैं, या फिर यहाँ पर हम इसके पैरामीटर देख सकते हैं, हम इसको रेडियस कितनी रखना चाहते हैं, या फ्रॉम कहाँ से स्टार्ट करना है, टू कहाँ तक हमें इसको रखना है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं इस तरीके से। अगर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे पाई स्लाइस, इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऐसे बंद हो जाएगा, जैसे पाई होती है ना वैसे ये बंद हो जाएगा। अगर रिवर्स करेंगे तो ये दूसरी साइड में हो जाएगा इस तरीके से। फ्रॉम कहाँ से और टू कहाँ पर, और रेडियस भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद होता है यहाँ पर डोनट, इस पर क्लिक करेंगे। डोनट आपने ऑटोकैड में भी पढ़ा होगा, डोनट क्या होता है। एज पर क्लिक करेंगे तो हम एज से बना सकते हैं ऐसे ऐसे डोनट होता है जिसमें दो रेडियस होती हैं। सेंटर पर क्लिक करेंगे तो हम सेंटर से भी बना सकते हैं। कीबोर्ड एंट्री से भी हम इसको बना सकते हैं और बाद में इसके हम पैरामीटर को भी चेंज कर सकते हैं, रेडियस वन एंड रेडियस टू। ये ऑटोकैड में भी होता है डोनट। उसके बाद यहाँ पर एन गॉन, इस पर क्लिक करेंगे। जहाँ पर बनाना है, यहाँ पर जैसे पॉलीगॉन होता है ऑटोकैड में वैसे ही ये है।
साइड्स कितनी चाहिए, कितनी साइड्स का बनाना चाहते हैं यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद इंस्क्राइब्ड सरकमस्क्राइब बिल्कुल सेम ऑटोकेड की तरह, तो हम यहाँ पर रख सकते हैं इस तरीके से। ये हमारा एन गोन बन गया, यानी कि एन का मतलब अनलिमिटेड, कितनी भी आप इसकी साइड रख सकते हैं। हम इसको एज से भी बना सकते हैं, सेंटर से भी, और कीबोर्ड एंट्री से भी हम इसको बना सकते हैं। उसके बाद क्लिक करेंगे स्टार, ये स्टार की शेप बनेगी इस तरीके से, बाहर की रेडियस और अंदर की रेडियस जो भी रखना चाहते हैं इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर ये कीबोर्ड एंट्री से भी बना सकते हैं हम इसको, या फिर इसके पैरामीटर बाद में भी चेंज कर सकते हैं। रेडियस वन और ये रेडियस टू, ये पॉइंट्स कितने आप पॉइंट्स रखना चाहते हैं स्टार के, इतने पॉइंट्स मिल जाएंगे यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर ये फिलिट कर सकते हैं, रेडियस वन को फिलिट करना चाहें तो अगर ये देखें फिलिट हो जाएंगे इस तरीके से, तो दूसरी उसको भी हम फिलिट कर सकते हैं, दोनों रेडियस को फिलिट कर सकते हैं। उसके बाद टेक्स्ट, ये टेक्स्ट लिखने के लिए होता है, टेक्स्ट पर क्लिक करा, यहाँ पर कोई भी टेक्स्ट लिखना चाहते हैं वो यहाँ पर टेक्स्ट लिखेंगे और जहाँ पर भी रखना है रख सकते हैं। बाद में हम इसको यहाँ पर इसका साइज़ और वगैरह वगैरह जो भी चेंज करना चाहते हैं, लेफ़्ट सेंटर वगैरह वो कर सकते हैं। बाद में अगर अपडेट करना है यहाँ पर हम इसको अपडेट कर सकते हैं इस तरीके से। अगर मैनुअल अपडेट करेंगे तो यहाँ पर लिखने के बाद आपको अपडेट प्रेस करना पड़ेगा, अगर इसको छोड़ देंगे तो ये ऑटोमेटिक अपडेट होता रहेगा। उसके बाद होता है यहाँ पर हेलिक्स, इस पर क्लिक करेंगे ये हेलिक्स बन जाएगा जैसे इस तरीके से। ये आपको अच्छी तरह जो दिखेगा ये 3D में दिखेगा। इसको हम ऑल्ट डब्लू करा लेते हैं और यहाँ पर ये आइसोमेट्रिक व्यू ओपन करा लेते हैं ऐसे। तो हेलिक्स पर क्लिक किया, हम इसको भी सेंटर एज से भी बना सकते हैं, कीबोर्ड एंट्री से भी बना सकते हैं। तो हम हेलिक्स बनाएंगे, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे इस तरीके से, कितना ऊपर रखना है ऐसे। उसके बाद जितना भी हमें रेडियस रखना है उतना। बाद में हम यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, टर्न कितने चाहिए हमें उतने ही टर्न मिल जाएंगे। उसके बाद हम हाइट बाद में भी चेंज कर सकते हैं यहाँ से। और ये रेडियस वन नीचे की रेडियस, ये रेडियस टू ऊपर की रेडियस, दोनों रेडियस चेंज कर सकते हैं। बेस, बेस से कितना ऊपर स्प्रिंग उठाना है, स्प्रिंग टाइप ये है ना, तो हम यहाँ से बेस से उठा सकते हैं और टर्न जितने भी हम चाहते हैं उतने टर्न रख सकते हैं, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज जो भी आप अपने हिसाब से रखना चाहें यहाँ से रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे एग, ये एग की शक्ल का बनेगा, जैसे अंडा होता है उसकी शक्ल का बन जाएगा।
इस तरीके से हम ऑल्ट डब्लू प्रेस करा लेते हैं, इसमें जाएंगे यहाँ पर, ये हमने यहाँ पर बनाया है। तो एक बनाना है, इस तरीके से बन जाएगा ये से, और ये अंदर की रेडियस। तो इसको भी हम कीबोर्ड एंट्री से भी बना सकते हैं और बाद में इसके हम चेंज भी कर सकते हैं, विड्थ और इसकी हाइट वगैरह जो भी, इसकी थिकनेस जितनी भी रखना चाहते हैं और एंगल क्या रखना चाहते हैं, तो बाद में भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद होता है यहाँ पर सेक्शन, इस पर क्लिक करेंगे, ये सेक्शन इस तरीके से शेप होती है एक सेक्शन टाइप। तो इसको इतना ज़रूरत पड़ने वाला नहीं है, अगर कहीं ज़रूरत पड़ा तो इसको हम बता देंगे वहीं पर इसकी क्या ज़रूरत है। तो जो इनमें से टू डी ड्राइंग काम आने वाली है, हम टाइम टाइम पर यहाँ से उनको बनाते रहेंगे और उनको अपने काम में लेते रहेंगे। तो इस तरीके से हम ये सब तरह की शेप बना सकते हैं और दोनों तरीके से हम बना सकते हैं, माउस से भी, कीबोर्ड से भी, और जो भी उसका और दूसरा तरीका है सेंटर से या एज से, दो किसी भी तरीके से हम इसको बना सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें इनको मॉडिफाई करना सीखेंगे, जो हमने ये टू डी Shapes बनाई हैं इनको मॉडिफाई करना हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और website पर जाकर भी आप इस पूरे 3d Max के कोर्स को देख सकते हैं। साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गरीबों की मदद करें और वीडियो को शेयर भी करें। Thank you.